अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में जो मैं आपको है एक फ़्रॉक स्टाइल जो है वो ए लाइन टाइप शर्ट बनाना सिखाऊंगी। आप इसको फ़्रॉक की लुक भी दे सकते हैं और ए लाइन शर्ट भी। ये मेरे पास ढाई मीटर फैब्रिक है और इसकी विड्थ जो है वो थोड़ी ज़्यादा है और ये कैमरिक मेरे पास फैब्रिक है जिसका मैं बना रही हूँ। तो कटिंग शुरू करने से पहले अगर जल्द आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को भी लाइक कर दें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो आपको मिलता रहे। इसका मैं बॉर्डर अलहदा कर दूंगी। बॉर्डर इसका फोर इंच का है, उसको हम डिज़ाइनिंग के लिए यूज़ करेंगे और बॉर्डर के बगैर जो इसकी विड्थ है वो फोर्टी एट इंचज़ है। इसकी विड्थ कपड़े की थोड़ी ज़्यादा है, इसलिए इसका जो है ढाई मीटर के अंदर भी फ़्रॉक जो है वो अच्छा सारा घेर वाला बन सकता है। तो सबसे पहले इसका बॉर्डर अलहदा कर देंगे। बॉर्डर के बाद जो है फिर इसकी मैं आपको कटिंग बताती हूँ कि बाकी वाले कपड़े की हमने कटिंग कैसे करनी है और कौन सा पार्ट जो है वो आपने पहले कट करना है। इसका फ्रंट के ऊपर जो हमने चुनट डालनी है और बैक के ऊपर ए लाइन बनाना है, तो ये मैं आपको इस तरह ड्रॉ करके दिखाती हूँ कि किस तरह जो है आपको समझ आ जाए कि टोटल इसकी शेप क्या है और आपने कैसे करना है। तो फ्रंट में इसमें पैनल्स हैं और फ्रंट का हमने सिर्फ बॉडी जो है वो दरमियान में करनी है और साइड पे टेन टेन इंचज़ के दोनों पैनल है। सबसे पहले ये वाली हम बॉडी कट जो बनाएंगे और उसकी फिफ्टीन इंचज़ इसकी लेंथ होगी और नीचे इसके चुनट डालेंगे जो नीचे वाला पार्ट होगा और साइड पे दोनों पैनल्स डालेंगे। पैनल्स टेन टेन इंचज़ के हमने विड्थ के डालने हैं और बॉडी की हमारी लेंथ जो है वो फिफ्टीन इंचज़ है और नीचे वाले पार्ट की ट्वेंटी सिक्स इंचज़ है। टोटल अपनी लेंथ से आपने मेजर कर लेना है। ये मैं जब कटिंग करूँगी तो आपको बताती जाऊँगी कि किस तरह जो आपकी टोटल है लेंथ है, तो उसके हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। ये जो साइज़ मैं आपको इसमें मेजरमेंट बता रही हूँ ये तकरीबन मीडियम टू लार्ज को ईजीली आ जाएगा। तो 41 इंचज़ टोटल जो मेरी लेंथ होगी उसमें से 15 इंचज़ मैं बॉडी रखूँगी, बॉडी की लेंथ 15 इंचज़ और नीचे 26 आ जाएगा, तो ये नीचे वाले इस पार्ट की 26 इंचज़ जो है वो लेंथ होगी। और विड्थ इसकी थोड़ी आप एडजस्ट कर सकते हैं, उसको चुनट जो हमने इसमें डालनी है। ये जहाँ पे मैंने डार्क निशान लगाया हुआ है ये चुनट का निशान है। और बैक साइड जो इसकी सिंपल ए लाइन हम कट करेंगे। तो सबसे पहले कटिंग में जो साइड पे पैनल्स हमारे टेन टेन इंचज़ के फ्रंट के दो पैनल है ना, वो मैं कट करूँगी। वो आपकी टोटल लेंथ आपने जितनी रखनी है वो रख लें। मैं फोर्टी वन इंचज़ लेंथ रख रही हूँ, आप अपनी लेंथ अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। ये दोनों टेन टेन इंचज़ के मैंने दो निशान लगा लिए हैं। इसको इतना ये हमारी विड्थ वाइज हमारा कपड़ा मैंने इस तरह रखा हुआ है। तो इसकी लेंथ उठा फोर्टी वन इंचज़ में उतार लूँगी। सबसे पहले पैनल में अलहदा कर लूँगी, उसके बाद हम इसका जो है नेक्स्ट पार्ट कट करेंगे। तो इसके बाद जिसके साथ बॉर्डर भी है नीचे फोर इंचज़ का, वो भी हम नीचे लगा के इसकी लेंथ जो है वो टू से थ्री इंचज़ जो है इंक्रीज़ कर लेंगे। तो ये मैंने दो पैनल्स जो है वो उतार लिए हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम जो पार्ट कट करेंगे वो जो होगा वो हमने दरमियान में जो फ़्रॉक में हमारे पास दरमियान में बड़ा पैनल था जिसके ऊपर हमने चेनर डाली थी ना और बॉडी के साथ लगाया था, क्योंकि बॉडी सिर्फ उसी पैनल के ऊपर आनी है, तो ये वाला वो वाला पार्ट हम करेंगे। ट्वेंटी सिक्स इंचज़ इसकी लेंथ है और इसकी जो विड्थ जो विड्थ है वो भी ट्वेंटी सिक्स इंचज़ ही है। ये शुरू में आपको मैंने मेजर करके दिखाया था कि ट्वेंटी सिक्स इंचज़ वो वाला पार्ट इसकी लेंथ होगी, क्योंकि ऊपर फिफ्टीन इंचज़ की हमने बॉडी की लेंथ रखनी है, तो टोटल हमारा जो होगा वो फोर्टी वन इंचज़ बन जाएगा लेंथ जितना आपका। यहाँ पे हम इसके चुनर डाल के इस पार्ट को आप थोड़ा सा जो है विड्थ इसकी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसकी ट्वेंटी इंचज़ तक भी विड्थ आप कर सकते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा घेर वाला पसंद नहीं करते ना। अब इसके बाद इसकी हम बॉडी कट करेंगे। जो मिडल Panel के ऊपर हमारी बॉडी आनी है उसका टेन इंचज़ उसकी विड्थ होगी और इसकी लेंथ जो है वो तकरीबन हम फिफ्टीन इंचज़ रखेंगे। इसमें हमारा मार्जिन भी ऐड होगा, हमारी रेडी होकर तकरीबन फोर्टीन पॉइंट फाइव या फोर्टीन तक रह जाएगी तो बिल्कुल ठीक होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा लंबी बॉडी जो है वो भी अच्छी नहीं लगती। अगर आप स्मॉल साइज़ बना रहे हैं ना तो उसके लिए आप इसकी फोर्टीन इंचज़ रखिएगा, क्योंकि अब ये मैं लार्ज साइज़ बना रही हूँ तो और ये मीडियम टू लार्ज में आप इसकी फोर्टीन जो है वो इसकी रेडी होनी चाहिए और फिफ्टीन आप टोटल रख लें। अभी बॉडी कट करने के बाद हमारी फ्रंट की जो है वो पूरे पीसेस कंप्लीट हो गए हैं और बैक जो है वो, वो सिंगल पीस में होगी, वो सिर्फ ए लाइन बैक हमने कट करनी है। तो ये कपड़े में से हम जो मैं इसकी विड्थ रखूँगी बैक की वो तकरीबन होगी थर्टी इंचज़ और उसको जो है लेंथ आपकी फोर्टी फोर वन इंचज़ जितनी आपने टोटल रखनी है उस हिसाब से। तो ये मैं बैक का पार्ट भी अलहदा कर लूँगी, तो फिर बाकी पकड़े फिर जो है मैं इसके बाजू की cutting के लिए बाकी हमारे पास कपड़ा बच जाएगा। तो ये थोड़ा विड्थ का ज़्यादा था कपड़ा, इसलिए खुला ईजीली जो है वो पूरा आ जाएगा। और ये वाला जो कपड़ा है जो हमारा इसमें से बाकी बचा है, इसमें से इजीली हमारे बाजू निकल आएंगे यहाँ से। और इसके बाद इसमें डिज़ाइनिंग के लिए अगर आपको चाहिए तो वो भी आपको इसमें से मिल जाएगा। इसके बाद इसकी cutting शुरू करेंगे हम। cutting में सबसे पहले जो हम बैक की cutting करेंगे, जो हमारा ए लाइन हमने बैक कट किया है वो किस तरह कट करनी है, इस तरह हम इसको मैंने डबल फोल्ड करके बिछा लिया प्रेस करके अच्छी तरह। और इसके ऊपर आप अपने साइज़ के हिसाब से मार्किंग कर लें। Seven inch seven point five inch जैसे मैं शोल्डर जो है वो इसकी वेट लगाऊंगी और यहाँ से आर्म होल में एट इंचज़ पे। और इसके बाद जो हमारा चेस्ट पे वो मैं टेन इंचज़ पे मार्क करूँगी और यहाँ से मैं आर्म होल ड्रा कर लूँगी और हाफ इंच जो है वो शोल्डर स्लोप। तो ये फ्रंट है तो इसलिए हम इस फ्रंट के आर्म होल को जो हम डीप नहीं करेंगे। और इसके बाद यहाँ से हमारी सीधी लाइन जो है स्लांट लाइन जो है वो मैं नीचे तक यहाँ से इस तरह मिला दूँगी। इसी मार्किंग के ऊपर से इसके बाद हम इसकी cutting कर देंगे। और जब भी आप इस तरह कोई भी फ्लोरल प्रिंट है उसको जब आप कट करें तो आप ये देख लीजिएगा कि आपके फ्लावर का जो रुख है बिल्कुल ठीक हो।
और फ्रंट की cutting जो है वो इसके सामने पहले नहीं करेंगे, पहले उसके हमने सारे पीसेस को हमने जोड़ना है फ्रंट में, फिर उसको जो है उसकी हम cutting करेंगे। सबसे पहले मैंने बॉर्डर ले लिया इसकी, जो हमने बॉडी के ऊपर इसका वी नेक बनाना है चाइनीज़ कॉलर की तरह का कुछ कुछ। तो ये सिर्फ फ्रंट पे बनेगा, बैक पे नहीं होगा। तो इसका बॉर्डर का मैंने उतना हिस्सा कट कर लिया है मार्जिन रख के जितना मैंने उसका पट्टी जितने की बनानी है। ये दरमियान वाला जो ब्लैक वाला पार्ट है सिर्फ इतना मैं लगाऊंगी। एक साइड पे मैंने बॉर्डर की पट्टी लगानी है और दूसरी साइड पे जो है मैंने सादा कमीज़ के साथ का जो कपड़ा है उसके साथ की पट्टी लगानी है। ये दोनों पट्टियाँ मैं आपको रेडी करके दिखाती हूँ कि किस तरह की लगेंगी। दोनों के अंदर मैंने बुकरम लगा लेना है या चेपी, जो भी जितनी चौड़ी पट्टी है उसके अंदर उतना ही, बाकी जो मार्जिन है फोल्डिंग का वो अलहदा से रख के। ये डबल पट्टी होगी ऊपर नीचे से ना इस।
तो ये मैं आपको दोनों पट्टियाँ रेडी करके दिखाती हूँ कि मैंने किस तरह की रेडी की हुई हैं। इन पट्टियों की लेंथ मैंने 12 टू 13 इंचज़ तक रखी होगी, जो एक्स्ट्रा होगी वो हम कट कर देंगे। ये देखें, एक साइड पे पट्टी जो है वो मेरी आ, मैंने बॉर्डर की और दूसरी साइड पे प्लेन। ये देखिए, एक साइड से पट्टी ओपन होगी, ऊपर नीचे दोनों साइडों पे कपड़ा है, दरमियान में जो मैंने बुकरम रखी है इसको फोल्ड किया हुआ है। और ये मैं आपको पास करके भी दिखाती हूँ कि किस तरह है अंदर से। दोनों साइडों से आपने फोल्डिंग का कपड़े में मार्जिन रखना है और जो है ये दरमियान में जो है बुकरम का पीस रख के इसको अच्छी तरह कर लेना है। और इसके अंदर अगर किनारे के ऊपर जोड़ भी है तो वो अंदर चला जाता होता है अगर पट्टी के इसके, क्योंकि ये मैंने बॉर्डर है, बॉर्डर के साथ मैंने सादा कपड़ा अटैच करके तो सिलाई वाली साइड अंदर को की हुई है मैंने। ये देखिए, एक साइड से पट्टी ओपन है और दूसरी साइड से पट्टी जो खुली हुई है। ये देखिए, ये दूसरी पट्टी जो है, दूसरी साइड पट्टी के किनारे पे मैंने जो बॉर्डर से, इसी बॉर्डर से जो पट्टी से कपड़ा बचा हुआ था वो मैंने हल्का सा ऊपर लगा दिया एक साइड पे, ताकि जो उसके ऊपर भी थोड़ा सा बॉर्डर के साथ निशान आ जाए। और इस तरह हम इसकी पट्टी लगाएंगे। पट्टी लगाने से पहले फिर हम पहले हमने बॉडी की cutting करनी है, उसके ऊपर नेक हम निकालेंगे, उसके बाद जो है हम इसके ऊपर ये पट्टियाँ किस तरह लगानी है मैं आपको दिखाती हूँ। बॉडी जो है मैंने पहले इसको इस तरह फोल्ड कर लिया है, जिस साइड से ऊपर पहले इसके ऊपर गले की हमने मार्किंग करनी है। थ्री इंचज़ हमारी विड्थ इधर से रखेंगे, टोटल हमारी सिक्स इंचज़ हो जाएगी, क्योंकि ऊपर तक यहाँ तक पट्टी नहीं आनी गले की, जहाँ पे गुलाई है नीचे नीचे आनी है, तो इसलिए ऊपर से जो नॉर्मल गला है उस तरह का बोट नेक की साइज़ का रख लेंगे। तकरीबन थ्री पॉइंट फाइव इंचज़ पे मैं इसकी यहाँ से मार्क कर रही हूँ और यहाँ से इसकी हमने शेप करके बोट नेक इधर से ड्रॉ कर लेनी है। आप फोर इंचज़ तक भी रख सकते हैं। ये हमने इसकी नेक cutting कर ली है और इसके बाद इसके नीचे जो है हम इसका जो बी है वो बाद में मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। पहले आपको बताती हूँ इस तरह हम पट्टियाँ लगाएंगे। दरमियान में मैं इसके सेंटर मार्क कर लूँगी और इन दोनों पट्टियों को इस तरह लगाएंगे। ये पट्टियों को मैंने थोड़ा सा लंबा जो इसलिए रखा था कि फिर बाद में एडजस्ट करके आपको जो है वो आसानी हो जाती है कि अगर छोटी हो तो फिर प्रॉब्लम होता है। अब इसको हम दोबारा डबल करके बिछाएंगे और पट्टी को हम मेज़र करेंगे कि हमारी कितनी इंच की पट्टी है। 1.5 इंच किया, हाफ़ किया हमने इस तरह हाफ़ करके इसको मेज़र किया तो 0.75 इंच की हमारी पट्टी है। लेकिन इसका हमने मार्जिन छोड़ के 0.5 इंच यहाँ पे मैंने हाफ़ इंच जो है वो निशान लगा ली। बाकी का हम मार्जिन में रख लेंगे क्योंकि वो सिलाई के अंदर भी आना है। ऊपर से 1.5 इंच पे यहाँ पे मैं मार्क करूँगी और इस तरह इसकी वी शेप ड्रॉ करके इसको दरमियान में से कट कर लेंगे और इसके अंदर दोबारा से हमने फिर इसके अंदर बाद में पट्टी लगानी है। इस तरह इसकी स्लांट शेप ड्रॉ कर लेंगे और इसको हम इसकी cutting कर लेंगे।
इस तरह मैं अब आपको खोल के दिखाती हूँ कि इस तरह ये टू पीसेस में हो जाएगी हमारी इस तरह बॉडी। अब इसके अंदर हम ये पट्टी इस तरह लगाएंगे, एक साइड पे बॉर्डर वाली और बॉर्डर वाली साइड जो हमने ऊपर रखनी है, क्योंकि ये वाली साइड जो ओवरलैप करेगी मेरी। ये आप राइट लेफ्ट जो है, मैं तो वैसे दोनों रख सकती हूँ, जो रख लेती होती हूँ जो मर्ज़ी, लेकिन अगर अक्सर कहते हैं कि राइट वाइट साइड जो है वो आपकी ओवरलैप करनी चाहिए। इसको मैं पिन के साथ इस तरह इसके अंदर ये कपड़ा जितना हमने मार्जिन रखा था वो रख के और इसको पिन के साथ मैं अटैच कर लूँगी और इसके ऊपर फिर हम सिलाई लगा देंगे। इसको मैंने पिन के साथ फिक्स कर लिया और एक्स्ट्रा जो कट कर दिया। अब इसके ऊपर रख के मैं जो है वह सिंपल सिलाई के साथ इसको अटैच कर दूँगी दोनों साइडों से।
और इसके बाद इसको ओवरलैप करने के लिए हम एक दूसरे के ऊपर रख के जितनी हमने ओवरलैप करनी है उतनी सिलाई लगाएंगे। वो भी मैं आपको लगा के दिखाती हूँ कि आपने किस तरह लगानी है। अब इस तरह इसको ओवरलैप करेंगे एक दूसरे के ऊपर रख के और ऊपर से मैं थ्री इंच का जो डिस्टेंस छोड़ दूँगी, उतना जो वी है ऊपर से वो खुला आपका रहने देंगे और इधर मार्क कर लेंगे यहाँ पे मैं तो और उसको नीचे वाला जो है पिन के साथ में इसकी शेप रख के इस तरह अटैच करके तो ऊपर से सिलाई लगा दूँगी। इसकी सिलाई जो है इस तरह सिंपल ऊपर से लगा देंगे। यहाँ पे मैंने थ्री इंच पे मार्क किया है और यहाँ से मैं इसकी शेप सही कर लूँगी और इसके ऊपर ये मैंने इस तरह सिलाई लगा ली है। अब ये इसका फिक्स हो गया। अब इसके साथ हम इस बॉडी के साथ जो इसका नीचे वाला पार्ट है वो अटैच करेंगे। इसके साथ हमने वो जो दरमियान वाला पैनल अटैच करना है उसके ऊपर मैं सिंपल जिस तरह फ्रॉक की होती है डबल सिलाई लगा के उसको सिलाई को खींच के आप इस तरह जो है चुनट डाल लेंगे, या आप छोटे प्लेट्स डालना चाहते हैं तो वो डाल के इस पार्ट को आपने सिर्फ इतना ऊपर से कर लेना है कि ये आपकी बॉडी के साथ सिंपल अटैच हो जाए। तो उसके बाद बाद में इसके साथ हमने पैनल्स अटैच करने हैं।
पैनल्स अटैच करेंगे तो पैनल्स के अंदर मैंने सिंपल जो सीढ़ी लेस है वो वाली इसके अंदर अटैच कर देनी है। आप कोई बॉर्डर भी अगर इसके ऊपर लगाना चाहते हैं वो भी लगा सकते हैं, और या सिंपल कोई और लेस ऊपर रख के लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा लें। ये मैंने सिंपल लेस के साथ पैनल्स अटैच कर लिए हैं और इसके बाद जो है इसको जो है इसकी फ्रंट की हम cutting करेंगे। फ्रंट को इस तरह हमने डबल करके बिछा लेना और इसको जो है चुनट वाली साइड इस तरह हमने बिल्कुल सीधी करके अच्छी तरह बिछानी है।
और बैक साइड जो हमने कट की थी इसको इसके ऊपर बिछा के सेम इसकी जो हम cutting जो कर लेंगे। आर्म होल को हम थोड़ा सा डीप कर लेंगे और यहाँ मैं बैक की नेक जो है वो भी जो इसकी वो कट कर लूँगी। थ्री इंचज़ जो मैंने इसकी वाइड रखी है बैक की नेक और थ्री इंचज़ मैंने डीप रखी है। और इसके बाद जो है मैं इस दोनों को अभी मैं शोल्डर्स ज्वाइन करके इसके बाद इसकी फ्रंट और बैक की नेक को हमने इकट्ठा रेप पट्टी लगा के बनाना है। इसको ये है कि आप रेप पट्टी के साथ भी फिनिश कर सकते हैं, इसके ऊपर आप डिफरेंट कलर की पाइपिंग भी कर सकते हैं, बैंड भी लगा सकते हैं। ये आपकी अपनी पसंद है कि आपको किस तरह का अच्छा लग रहा है। लेकिन वैसे मैंने सिर्फ इसको सिंपल रेप के साथ जो है ना इसको राइट साइड पे मैं लगाऊंगी और इसको फोल्ड करके बैक साइड पे ले जाऊंगी और यह कि पट्टी नज़र नहीं आएगी आपकी और गला इससे फिनिश हो जाएगा। अब इसके बाद इसकी हम बाजू की cutting करेंगे। जो मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिखाया था उसमें से मैंने बाजू लिया, नाइन इंच इसकी विड्थ है और लेंथ आप अपने हिसाब से रख लें। यहाँ से मैं बाजू की सिंपल जो cutting कर दूँगी। थ्री इंच पे मैंने इसकी ये कर्व बनाई है और फ्रंट वाले जो दोनों आर्म होल होंगे उनको मैं थोड़ा सा डीप कर दूँगी। और फ्रंट वाली साइड से जो बाजू की है यहाँ पे मैंने कफ लगानी है, इसलिए इस वाली साइड पे जो मैं इसको cutting नहीं करूँगी, सीधा इसी तरह का खुला बाजू रहने दूँगी। बाजू को मैंने आगे से चुनट डाल के इसके आगे पाइपिंग करनी है और साथ में बटन लगाने हैं। तो मैं इसकी जो अलहदा से वीडियो मैंने शूट किया वो एक दो दिन में मैं जो है वो अपलोड कर दूँगी, क्योंकि अगर यहाँ पे मैं पूरी वीडियो ऐड करती तो पूरी जो है वो बहुत लंबी हो जानी थी। तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो आपको मिलता रहे। इस अब इसके बाद इसके मैं बाजू अटैच करके साइड वाली सिलाई लगा दूंगी। साइड वाली सिलाई पे अगर आप ये चौक रखना चाहते हैं तो वो भी रख सकते हैं, लेकिन ये अगर आप इसको बंद भी कर लेंगे दोनों साइडों से तब भी अच्छा लगेगा। तो वैसे मैं इसके अंदर चौक रखूँगी और नीचे वाले साइड पे मैं इसके बॉर्डर अटैच करती हूँ। ये मैं कंप्लीट करके आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ।
और ये इसकी फ़ाइनल लुक है। ये मैंने बॉर्डर भी अटैच कर दिया, बाजू भी अटैच कर दिए हैं। ये देखिए बाजू किस तरह के बने हुए हैं, आगे से चुनट डाल के तो आगे से मैंने जो इसके है वो पाइपिंग की हुई है। साथ के कलर कपड़े की पाइपिंग है और साइड चुनट है और आगे से चुनट वाला जो है वो छोटा हो जाता होता है तो इसलिए इसके साइड पे इधर यहाँ पर मैंने बटन भी लगाया है। और बटन लगा लेना तो इस तरह फिर बाजू खोल के ऊपर नीचे करना जो है वो आसान हो जाता होता है। तो इसकी साइड पे मैंने यहाँ पे चौक भी रखे हुए हैं, अगर आप ये वहाँ से क्लोज़ करना चाहते हैं तो ये भी आपकी अपनी पसंद है। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन है आपको नहीं समझ आया तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Tabeen lifestyle dot official जो है वो मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल है। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।